जुली इंटरनेशनल में आपका स्वागत हैं एक और फीचर के बारे में जानना चाते हैं हम यह चाते हैं हम आपको PSD 1000 PSD अपने शॉफ्टर के साथ दे रहे हैं आप चाते हैं हम अपनी PSD में डायरेक्ट कैसे काम करें तो सिंपल सा तरीका है सबसे पहले हम कस्टमर का फोल्डर ब्राउज करेंगे फोटो का फोल्डर जो हमने कहां रख रखा है सबोज हमने यह कस्टमर का फोल्डर ब्राउज कर लिया यह हमारे कस्टमर का फोल्डर आपको हमारे यहां शो हो जाएंगे इसके बाद हम अगर अपनी PSD है हमने अपनी software के साथ में आपको कुछ PSD दे रखें, 1000 PSD है photo book में जाएंगे तो photo book में भी आपको अलग-अलग PSD मिलेगी 12-36 करेंगे, 12-36 मिलेगी आप चाते हैं नहीं, हमें अपनी PSD में काम करना चाहिए, तो आप your templates के उपर click कीजिए ध्यान रहे, आप वो folder browse करेंगे, जिसके अंदर पहले से PSD, जैसे other folder आपका है इसके अंदर एक PSD है आपको software के साथ में यहां show करने के लिए जो PSD फाइल है, उसी नाम की एक JPG फाइल, छोटी फाइल low resolution में आपको बनानी है बस आपका हो गया काम आप देखें, हमारे software में जाइए, यह PSD में, आपने देखेंगे, आपकी जो PSD फाइल है वो कहां पर है, हम सीधा other PSD फाइल जो आपने बना रखा है folder, उस पर click करेंगे, ok करेंगे वो हमारे को other, यह आपकी PSD यहां ready है अब आप इन में काम करना चाहते है photo के साथ double click कीजिए आप यह देखेंगे यह आपती simple layer है इन layer पर भी आप आराम से काम कर सकते है अब आप इसमें देखेंगे, आप जैसे photo जाएंगे, layer select कीजिए और picture layer enable रखिए आप layer इधर से select कीजिए हमारे software के साथ आप double click कीजिए इधर आप select कीजिए इधर आप software में double click कीजिए इधर आप यह layer select कीजिए हमारे software में double click कीजिए इधर आप layer select कीजिए और इधर आप यह जो effect लगा है वो भी आपका इसमें लगा रहेगा वो कहीं describe नहीं होगा आपको इसमें और फिचर चाहिए लेयर सेलेक कीजिए डबल क्लिक कीजिए यह शांदार डियार आपका इसमें तैयार हो गया आशकता अनुसाथ किसी भी तरह से आप फोटो को अडजेस्ट कर सकते हैं अब आप चाहते हैं दूसरी PSD में काम करना आप यह भी देखिए वापस टेंपलेट में जाएंगे यह आपकी PSD इसको भी हम खोलेंगे यह सब आपको लेयर में मिलेगी अब आप एक देखेंगे उसमें जूली लेयर था यह अपने आप कंवर्ड कर देता है जैसे आप इसमें लेयर में डबल क्लिक करेंगे वो फोटो नहीं लगा देगा अगर आपका enable नहीं है, ये enable नहीं किया और आपने layer select कर लिया ये layer तो आपका photo नहीं लगेगा, message आएगा select layer तो ध्यान रहे हमें पिक्चर लेयर इनेबल ही करना है अब आप दूसरा फोटो लगाना चाहते हैं आपने दूसरा शेप है तो आपको कोई दिक्कत नहीं चाहे शेप हो चाहे लेयर हो किसी भी तरह का PSD फाइल होना चाहिए बस आपका काम धना धन चलू रहेगा बहुत ही स क्लिक कीजिए वह आपका लेयर लग जाएगा यानि कि अब आप अपनी PSD में भी शांदार अंदाज से काम कर सकते हैं यह आपका डिजाइनिंग का लेवल देखिए अधनेवाद